इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि जैसे कि हम लोग कोई भी टाइल का टेक्सचर डालते हैं उसको हम लोग MEASEARMEARNT में कैसे बना सकते हैं, यानी कि MEASUREMENT में टाइलिंग कैसे कर सकते हैं। यानी कि MEASUREMENT अगर मेरे को वन बाय वन का एक MEASUREMENT में आपको टेक्सचर करना है टाइलिंग का प्रॉपर साइज पे, तो वो कैसे होता है, अगर आपको ये जानना है तो ये वीडियो देखते रहिए और सीखते रहिए। pixelnil.com यहाँ मिलते हैं आपको 3D model, scene file, texture और tutorials. और भी जानने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पर जाके आप विजिट कर सकते हो। तो जैसे कि अभी मैं यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर एक ये फ्लोरिंग है, तो फ्लोरिंग के ऊपर मैं टाइल का टेक्सचर डालने वाला हूँ। टाइल का टेक्सचर पहले बनाना पड़ेगा हमें, तो इधर पे आते हैं, मैं इसको पिक कर लेता हूँ जो मेरा ये फ्लोरिंग वाला है मटेरियल्स। तो ये मेरा काफ़ी ही खाली एक वन कलर का मटेरियल्स है। तो इसके अंदर मैं पहले डिफ्यूज़ के अंदर आपको थोड़ा बहुत मैं जो जूम में कर रहा हूँ, आपको जूम में जो मेरे आपको ये ऊपर की तरफ मैंने एक जूम करके एक थोड़ा छोटा सा एक पार्ट मैंने रेडी किया हूँ, जिसके अंदर आपको जूम में दिख रहा होगा जो भी मैं कर रहा हूँ, तो इधर पे आपको अच्छे से पता चलेगा। तो मेरे को बार बार जूम करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। अभी यहाँ पर हम लोग जाएंगे बिटमैप पे। बिटमैप पे जैसे ही क्लिक करोगे आप तो आप यहाँ पर देख सकते हो। तो इसको कर लेते हैं ओपन। तो ओपन कर लिया यहाँ पर। तो अभी यहाँ पर देखते हैं कि ये कैसा नज़र आएगा। नहीं तो बाद में हमने चेंज किया, बस मैं दिखा रहा हूँ मैं आपको, फाइनल नहीं है हमारा, बस इसे चेक कर रहा है, ठीक है। तो अभी यहाँ पर हम लोग ने असाइन कर दिया। अभी बोलोगे यहाँ पर शो तो हो रहा नहीं है कायदे से, तो यूवी मैपिंग बाकी है इसकी, अभी मैंने यूवी मैपिंग की नहीं है इसके ऊपर, वो भी करना बाकी है अभी फ़िलहाल। तो अभी हम लोग ने अप्लाई कर दिया है, ठीक है। तो अभी मैंने अभी इसके ऊपर थोड़ा सा मटेरियल के ऊपर काम करना रहेगा, तो थोड़ा थोड़ा बड़ा तो वो कर सकते हो। जैसे कि अगर मेरे को इसको थोड़ा सा बम्पी लुक देना है तो मैं इसके अंदर थोड़ा सा इसके अंदर डाल देता हूँ, हल्का सा बम्प में इसको ऐड कर लिया, ठीक है। बम्प में थोड़ा सा इस तरह का थोड़ा बम्पी आ गया हल्का फुल्का, और थोड़ा सा रिफ्लेक्टिव करना है, थोड़ा सा ग्लॉसी करना है टाइल को, तो यहाँ से हम लोग इसका रिफ्लेक्शन बढ़ा लेंगे और ये ग्लॉसीनेस ऐड हो जाएगा उसके ऊपर। अभी मैं बोल रहा कि ये हल्का सा ग्लॉसी है, मगर थोड़ा सा ग्लॉसीनेस के लिए यानी और ग्लॉसीनेस इस तरह से अप्लाई कर लिया तो थोड़ा सा चमकीला भी बन गया ये, ओके। तो अभी यहाँ पर फिर चलते हैं, इसकी यूवी मैपिंग कर लेते हैं इसकी फ्लोरिंग की। तो हम लोग जाएंगे यूवी मैपिंग में। सबसे पहले तो जो भी आप जिसके ऊपर भी मॉडल के ऊपर काम कर रहे हो, आपका वो मॉडल पूरी तरह से MEASUREMENT में बना होना चाहिए। अगर आपका वो MEASUREMENT में नहीं बना होगा तो आपका ये जो मैं कर रहा हूँ ये काम ही नहीं आएगा आपको। फिर जाके इधर पे जो मेरा प्रॉपर साइज यहाँ पर दिख रहा है MEASUREMENT के हिसाब से, एम एम वगैरह सब प्रॉपर दिख रही है, क्योंकि मैंने सब कुछ सारी चीज़ें MEASUREMENT में बनाई है, इसलिए जाके इधर पे एम एम वगैरह सब कुछ प्रॉपर दिखेगा आपको। तो अभी जैसे कि मेरे को इसको बनाना है वन बाय वन, यानी कि तीन सौ एम एम बाई तीन सौ एम एम का ऐसा कुछ बनाना है, तो बस आपको बॉक्स कर लेना है एक बार। बॉक्स करने के बाद फिर आपको लेंथ एंड विड्थ को तीन सौ एम एम करना है, लेंथ एंड विड्थ को तीन सौ एम एम एंड तीन सौ एम एम कर दिया, तो आप देख सकते हो प्रॉपरली फिट हो गया नीचे।
प्रॉपरली यहाँ पर देख सकते हो प्रॉपरली एक फीट बाय एक फीट का प्रॉपर फिट आ गया, ठीक है। क्योंकि ये जो फ्लोरिंग है प्रॉपर साइज में बनी हुई है, तो इसलिए जाके फिट करने में कोई भी ज़्यादा ही प्रॉब्लम नहीं आएगी, राइट। तो सेम इसी तरह से आपको वॉल के ऊपर भी करना है, तो वॉल के ऊपर भी इसी तरह से अप्लाई कर सकते हैं। वॉल के ऊपर भी मैं एक बार करके दिखा देता हूँ। वॉल का जो है मटेरियल जो मैंने इधर ले लिया, तो इसके ऊपर मैं वही सारी चीज़ें करने वाला हूँ। एंड, uh, इधर से लिया और टेक्सचर ले लेता हूँ, वही वाला ले लेते हैं या फिर दूसरा कोई ले लेते हैं। जैसे कि आपके पास ऐसा कुछ टेक्सचर है, लाइट, ठीक है, ऐसा कुछ जिसके अंदर देखिए आप देख सकते हो कितने सारे बॉक्सेस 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 हैं, राइट। तो जैसे कि अगर इसको हम लोग कैसे MEASEARMEARMENT में लेंगे, तो इस तरह की प्रॉब्लम्स होती है बहुत सारे लोगों के साथ कि भाई इतना ये तो मेरे पास टेक्सचर तो है, मगर जाके ये क्या है, पंगा क्या है कि इसके अंदर ये एक टाइल नहीं है, इसके अंदर एक दो तीन चार, यानी कि अगर मैं इसको एक फीट का पकड़ूँ तो ये कितने फीट का होगा, ये तो चार फीट का हो गया समझ लो, ये भी चार फीट का हो गया। अगर ऐसे पकड़ते हैं तो, अगर वन बाय वन का टाइल अगर इसको समझते हैं तो, तो चार फीट ये हो गए, चार फीट ऐसे में चार फीट हो गए, राइट। तो उसी तरह से आपको उधर पे भी करना पड़ेगा यूबीडब्ल्यू मैपिंग में भी, तो करके दिखाता हूँ मैं। तो एक बार तो मैंने इसको असाइन किया, अभी देखो कुछ कुछ जगह पे तो यूबीडब्ल्यू मैपिंग होके रखी है, अभी जैसे कि यहाँ पर यूबीडब्ल्यू मैपिंग नहीं होके रखी है, तो इस मॉडल को मैं सेलेक्ट करता हूँ और इधर पे यहाँ पर क्लिक किया, इसके ऊपर यूबीडब्ल्यू मैपिंग कर देते हैं। तो यूबीडब्ल्यू मैपिंग करते हैं, सामने वाले में बॉक्स पे गया, अभी ये क्या पूरा फिट पे आ गया, राइट। तो अभी हम लोग क्या कर सकते हैं, इसके अंदर हम लोग को जैसे कि चार फीट का है तो कितना होता है, बारह सौ, राइट, बारह सौ बाय बारह सौ का हाइट में भी है, राइट राइट राइट, हाइट में भी है बारह सौ प्रॉपर, देख सकते हो परफेक्ट एक फीट बाय एक फीट का साइज आ चुका है। यहाँ पर देख सकते हो परफेक्ट साइज पे यहाँ पर बन चुका है। आप टाइलिंग भी देख सकते हो प्रॉपर तरीके से आ चुकी है, वन फीट बाय वन फीट की बन चुकी है। इस तरह से आप अगर पूरा वॉल्स अगर अपना जो मॉडल है पूरा एक MEASEARMEARMENT में बनाते हो तो आपको टाइलिंग करने में काफ़ी ईजी हो जाता है इस तरीके से काम करोगे तो, ठीक है। अभी थोड़ा बहुत अगर इसके ऊपर टेक्सचर के ऊपर काम करेंगे हम लोग अगर, तो वो भी आप कर सकते हो। जैसे कि थोड़ा बहुत आपको ग्लॉसनेस चाहिए, थोड़ा सा ग्लॉसनेस ऐड करना है हल्का फुल्का जैसा भी आपको चाहिए वो कर सकते हो। जैसे मैं इधर पे अप्लाई कर रहा हूँ मोटा मोटी लाइक this, and, uh, इसको भी बम्प में डाल दिया मैंने, ओके बम्प में आ गया ये भी। और इधर मैं render करके देखेंगे इसको, मगर मैं सोचा कि ये टाइलिंग थोड़ा अजीब सा लग रहा है तो मैं इसकी जगह पे कोई दूसरा कुछ डाल देता हूँ क्योंकि ये मेरे को ठीक नहीं लग रहा है। तो इसके मटेरियल की जगह पे मैं ऐड करता हूँ कोई दूसरा मटेरियल जो मेरे को अच्छा दिखे। जैसे कि ये वाला टेक्सचर मैं इसके ऊपर अप्लाई कर रहा हूँ इसके फ्लोरिंग के ऊपर, एंड इधर पे ऐड कर लिया। देखो फ्लोरिंग पे प्रॉपर तरीके से परफेक्ट आ गया है, मगर जाके ये काफ़ी ही छोटा हो गया, कोई दिक्कत नहीं, ये डिज़ाइन अच्छा लग रहा है। और इसको देखो इधर बम्प में भी देखो इसको भी चेंज करना पड़ेगा क्योंकि डिज़ाइन आ गया उसके ऊपर, तो वो मुझे नहीं चाहिए, तो इसको मैं चेंज कर देता हूँ, इसको मैं क्लियर कर देता हूँ क्योंकि इसकी आवश्यकता मुझे है भी नहीं, क्योंकि ये थोड़ा बम्पी लुक भी नहीं है, ऐसा कोई मटेरियल भी नहीं कि ये बम्पी है, पूरी तरह से ग्लॉसी वाला मटेरियल्स है, एक टाइल जैसा है ये, तो इसको वैसे ही रहने देता है, इसके अंदर कुछ बम्पी ऐड नहीं करना है मुझे। इसके अंदर जिसमें बम्प की आवश्यकता थी उसके अंदर मैंने बम्प को डाल दिया हूँ मैंने, तो ये काफ़ी अच्छा खासा सा लुक दे रहा है यहाँ पर। तो अभी यहाँ पर इसको render करके देखते हैं कैसा लुक आ रहा है, पूरा सबके सब पूरा कंप्लीट render करके देखते हैं। जैसे थोड़ा कलर करेक्शन में चेंज कर सकता हूँ। यहाँ पे देख सकते हो हमारा टाइलिंग भी प्रॉपर साइज पे आ गया है और यहाँ पर आप देख सकते हो फ्लोरिंग भी काफ़ी प्रॉपर तरीके से अच्छा खासा नज़र आ रहा है। ठीक है, तो इस तरीके से आप काम कर सकते हो, साइज MEASEARMEARNT में काम कर सकते हो। अभी जैसे कि मैंने, आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पर एक प्रॉपर चार बाई चार का लिया है, तो इसे आपको लंबा चौड़ा चाहिए तो इस हिसाब से आपने MEASEARMEARNT को भी चेंज कर सकते हो, जैसा करना चाहो उस हिसाब से। आपको लंबा वाला टाइल चाहिए तो उस हिसाब से आप लंबा टाइल ले सकते हो, थोड़ा पतला टाइल करना है तो ऐसे पतला टाइल कर सकते हो और टेक्सचर में चेंज कर सकते हो। ठीक है, तो जैसा आप करोगे चेंजेस उसी हिसाब से इधर पे वैसा लुक दिखाई देगा, आपके साइज़ के हिसाब से जैसा आपको चाहिए वैसा आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो इसी तरह से आप काम करोगे तो इस तरह से आपका एक अच्छा खासा एक प्रॉपर MEASEARMEARNT में टाइलिंग और टेक्सचरिंग आप इस तरह से कर सकते हो। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अगर आपको कुछ भी डाउट है, प्रॉब्लम है तो नीचे कमेंट में पूछ सकते हो, तो अगर हुआ तो अगर उसके लिए मैं अलग से वीडियो अपडेट दे दूंगा। और ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.